ओम शान्ती 24 आठ दोहजार चौबिस की मुली है मुख्य रूप से बाबा ने कहा सदा हलका रहने के लिए इस जनम में जो जो पाप हुए है वो सब अविनाशी सर्जन के आगे रखो बाकी जनम जन्मांतर के पाप जो सिर्पर है उसके लिए याद के यात्रा में रहो याद से ही पाप कटेंगे फिर खुशी रहेगी बाब की याद से आत्मा सतो प्रधान बन जाएगी फिर कहा ड्रामा के आदी मध्य अंत को अच्छी तरह समझ स्मृती में रख दूसरों को भी स्मृती दिलानी है ज्यान अंजन देकर अज्यान अंधेरे को दूर करना है ब्रह्मा बाब समान कुरवान जाने में पूरा फॉलो करना है शरीर सहित सब खलास हो जाना है इसलिए इससे पहले ही जीतेजी मरना है बाकी अंत समय में कुछ भी याद ना आए अब सुनते हैं मावाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मीठे बच्चे बाप ने तुम्हे संगम पर जो स्मृतिया दिलाई है उसका सिम्रन करू तो सदा हर्शित रहेंगे प्रश्न है सदा हलके रहने की युक्ति क्या है किस साधन को अपनाओ तो खुशी में रह सकेंगे उत्तर सदा हलका रहने के लिए इस जनम में जो जो पाप हुए है वो सब अविनाशी सर्जिन के आगे रखो बाकी जनम जनमांतर के पाप जो सिर्पर है उसके लिए याद की यात्रा में रहो याद से ही पाप कटेंगे फिर खुशी रहेगी बाक की याद से आत्मा सतो प्रधान बन जाएगी ओम शान्ति मीठे मीठे रुहानी बच्चों को रुहानी बाप समझाते हैं तुमको स्मृती आई है कि हम आदी सनातन देवी देवता धरम के थे हम राज्य करते थे हम बरुबर बेश्व के मालिक थे उस समय दूसरा कोई धरम नहीं था हमने ही सत्यूक से लेकर जनम लेते 84 का चक्र पूरा किया सारे ज़ाड की स्मृती आई है हम देवता थे फिर रावन राज्य में आ गए तो देवी देवता कहलाने के लायक ना रहे इसलिए धरम ही दूसरा समझे लिया और किसका भी धरम बदलता नहीं है जैसे क्रैस्ट का क्रिश्चियन धर्म बुद्ध का बोद्ध धरम ही चला आता है सबकी वुध्धि में है बुद्ध ने फलाने टाइम धर्म स्थापन किया हिंदों को अपने धर्म का पता ही नहीं है कि हमारा हिंदु धर्म कब से शुरू हुआ किसने बनाया लाखो वर्ष कह देते सारे स्रिष्टी चक्र का नौलेज तुम बचों को ही है इसको कहते हैं ज्यान विज्यान उन्होंने विज्यान भवन नाम भल रखा है परन्तु बाप उसका अर्थ समझाते है ज्यान और यूग रच्ता और रच्ना के आदी मध्य अंध का ज्यान अभी तुम समझते हो कि हम भी नहीं जानते थे नास्तिक थे सत्यूग में तो यहां ज्यान हो नहीं सकता अभी तुमको टीचर ने पढ़ाया है पढ़कर तुमको राज भाग मिलता है क्योंकि तुमको रहने के लिए नई स्रिष्टी चाहिए इस पुरानी स्रिष्टी में तो पवित्र देवी देवताय पैर रखना सके बाप आकर तुम्हारे लिए पुरानी दुनिया का विनाश कर नई दुनिया स्थापन करते हैं हमारे लिए विनाश जरूर होना है कल्प कल्पांतर हम यहां पाड़ बजाते हैं बाबा पूछते हैं आगे कब मिले हो तो कहते हैं बाबा हर कल्प मिलते हैं आपसे राज्य भाग्य लेने, कल्प पहले भी बेहत सुक्का राज्य भाग्य मिला था, यह सब बाते जो स्मृती में आई है, अब उनका सिम्रन होना चाहिए, जिसको बाबा स्वादर्शन चक्र कहते हैं, हम पहले सतो प्रधान थे, यह भी तुम्हें स्मृती आई, के हर ए एक आत्मा को अपना अपना पाट मिला हुआ है, हम आत्मा छोटी अविनाशी है, उनमें पाट भी अविनाशी है, जो चलता ही रहेगा, यह बनी बनाई बन रही, इसमें नई बात, कोई एड, वकट नहीं हो सकती है, कोई भी मोक्ष को पा नहीं सकते, कोई मुक्ती मांगत मुक्ति अलग है, मोक्ष अलग है, यह भी स्मृति में रखना है, स्मृति में होगा तो औरों को भी स्मृति दिलाएंगे, तुम्हारा धन्दा ही यहा है, बाप ने जो स्मृति में लाया है, वो फिर औरों को भी स्मृति दिलाओ, तब उंच पद पा सकेंगे, उंच पद प जो बाप के सिवाय और कोई सिखला नहीं सकते अभी तुम मनुष्य से देवता बनने की पढ़ाई पढ़ते हो तुम जानते हो कि हम फिर से नई दुनिया में जाएंगे उसका नाम ही है अमर लोग यहां है मृत्यू लोग यहां तो अचानक बैठे बैठे मोत आ जाता है वहां मृत्यू का नाम निशान नहीं क्योंकि आत्मा को तो बास्तव में काल खाता नहीं कोई मिठाई की चीज थोड़ी है ड्रामा अनुसार जब समय होता है तो आत्मा चली जाती है जिस समय जिसको जाना होता है वो चला जाता है काल कोई पकड़ता नहीं है आत्मा एक शरी छोड़ दूसरा लेती है काल कुछ भी नहीं है यह तो कथाय बैठ बनाई है वो है अमर लोग वहां निरोगी काया रहती है सत्यूप में भारत वासियों की आयू भी बड़ी थी योगी थे योगी और भोगी का फर्क भी अब मालुम पड़ता है तुमारी आयू ब्रिद्धी को पा रही है जितना तुम योग में रहेंगे उतना पाभस्म होंगे और पद भी उच मिलेगा आयू भी बड़ी होगी या था राजा रानी आयू पूरी कर शरीर छोड़ते है प्रजा का भी ऐसा होता है परंतु पद का फर्क है अब बाप तुमको कहते हैं स्वादर्शन चक्रधारी बच्चों यह अलंकार तुम्हारे है ग्रिहस्त वैवहार में रहते कमल फूल समान तुम रहते हो सिवाए तुम्हारे और कोई रहना सके यह भी स्मृति आई है कि इस जनम में हमने कितने पाप किये हैं इसलिए बाबा कहते हैं वो सब अविनाशी सर्जिन के आगे रखो तो हलके हो जाएंगे बाकी जनम जनमांतर के पाप जो सिर पर है उसके लिए योग में रहना है योग से ही पाप कटेंगे और खुशी भी रहेगी बाब की याद से सतो प्रधान बन जाएंगे मालूम है कि हम याद से यह बनेंगे तो कौन याद नहीं करेगा परन्तों यह युद्ध का मैदान है मेहनत करनी पड़ती है इतना उँच पद पाने के लिए यह भी बच्चों को स्मिति आई है के बेहत के बाप से हम उँचते उँच वर्षा लेते हैं कल्प कल्प लेते हैं तुम्हारे पस बहुत आएंगे आकर महामंत्र लेंगे मन मनाभव का मन मनाभव का अर्थ है अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो यह है महान मंत्र महान आत्मा बनने के लिए वो कोई महात्मा है नहीं महात्मा तो बास्तव में श्री क्रिष्ण जों कहा जाता है क्योंकि वह पवित्र है देवताय सदय पवित्र रहते है देवताओं का है प्रवृति मार्ग शन्यासियों का है निवृति मार्ग स्ट्रिया तो धकके खा न सके यह सब अभी कल्युग में खराबिय हो गई है स्त्रीयों को भी सन्यासी बना कर ले जाते हैं फिर भी उन्हों की पवित्रता पर भारत थमा रहता है जैसे पुराने मकान को पोची अधी लगाई जाती है तो जैसे नया बन जाता है यह सन्यासी भी पोची दे कुछ बचाव करते हैं परंतु बाप कहते हैं वो धर्म ही अलग है पवित्र बनते हैं भारत खंड में ही इतने देवी देवताओं के मंदिर भक्ति आदी है यह भी खेल है जेसका बृत्यान तुम बताते हो भक्ति मार के लिए यह सब भी चाहिए न एक शिव के ही कितने नाम रख दिये हैं नाम पर मंदिर बनता गया है धेर के धेर मंदिर है कितना खर्चा होता है मिलता फिर भी आधा कल्ब का सुख है बस बहुत पैसे लगाते हैं मूर्तिया तूट फूट जाती है वहा तो मंदिर आदी की धरकार नहीं है यह भी अभी स्मृति आई है के आधा कल्ब भक्ति चलती है आप कितनी स्मृती दिलाते हैं इस वेराइटी जाड़ की सिर्फ कलियुक की आयू ही 40,000 वर्ष हो फिर तो क्रिश्यन आदी की आयू भी बहुत बढ़ जाए बाप समझाते हैं क्रिश्यन धरम की इतनी ही लिमिट है यहां जानते हैं क्राइस्ट को इतना समय हुआ है फलाने को इतना समय हुआ धरम स्थापन किये लेकिन फिर भी जाएंगे कब यहां पता नहीं है कल्प की आयू ही लंबी कर दी है अभी तुम जानते हो यह तो विनाश की तयारिया हो रही है उन्हों की है साइन्स तुम्हारी है साइलेंस तुम जितना साइलेंस में जाएंगे उतना वो विनाश के लिए अच्छी अच्छी चीजे तयार करते रहेंगे दिन प्रती दिन महीन चीजे बनाते रहते हैं तुमको अंदर में खुशी होती है बाबा तो हमारे लिए नई दुनिया बनाने आए है तो अब हम पुरानी दुनिया में थोड़े ही रहेंगे कमाल है बाबा की बाबा आपके स्वर्ग स्थापन करने की तो कमाल है अभी तुमको सारी स्मृति आई है वो तो रचता और रचना के आदिमध अंत को जानते ही नहीं है तुम जानते हो तुम कितनी रोशनी में हो मनुष्य तो घोर अंधियारे में है फर्क है न ज्यान अंजन सद्गुरु दिया अज्यान अंधिर विनाश भक्ति वाले ज्यान को नहीं जानते है अभी तुम भक्ति को भी जानते हो तो ज्यान को भी जानते हो सारी स्मृति आई है भक्ती कब शुरू होती है फिर कब पूरी होती है बाब कब ज्यान देते हैं पूरा कब होगा सब स्मृति है नंबर वार तो है ही किसको बहुत स्मृति है किसको कम जिनों को बहुत स्मृति रहती है वो उच्पद पाएंगे स्मृति रहे तब औरों को भी समझाए Wonderful स्मृति है ना आगे तुम्हारी वुद्धी में क्या था भक्ति जब तब तीर्थ करना माथा टेकना सारी टिपड ही घिस गई है भक्ति की स्मृति और ज्यान में कितना फर्क है तुम अभी भक्ति को जानते हो क्योंकि शुरू से भक्ति की है जानते हो हमने पहले-पहले शिव की भक्ति की फिर देवताओं की और कोई को भी यह स्मृति नहीं है तुमको रचना के आधी मध्य अंत भक्ती आधी की सब स्मृति है आधा कल भक्ति करते-करते गिरते ही आये हो अभी तो दुख के पहाड गिरने है तुम बच्चों को पुरुशार्थ करना है यह गिरने से पहले हम याद की यात्रा से विकर्म विनाश करे सबको तुम यही समझाते हो तुम्हारे पास हजारों आते हैं तुम मेहनत करते हो भाई बेहनों को रास्ता बताने की ज्यान और भक्ती की स्मृति आई है गोया तुम सारे ड्रामा को नंबर वार पूर्शा तनुसार जान गए हो जो जितना अच्छी रिती जानते हैं वो समझा भी सकते हैं समझाना तो बच्चों को ही है गायन भी है सन शोज फादर बाप बच्चों को समझाएंगे बच्चे फिर और भाईयों को समझाएंगे आत्मा ओको समझाते हो न भक्ती से यह अज्ञान बिलकुल न्यारा है गायन भी है न एक भगवान आकर सब भक्तों को फल देते हैं एक बाप के सब बच्चे है, बाप कहते मैं सब बच्चों को शांती धाम सुख धाम में ले जाता हूँ कल्प कल्प का यह अज्ञान भी तुमको अभी है वहां नहीं होगा तुम पतिद बनते हो तो पावन बनाने के लिए बाप तुम पर कितनी मेनद करते हैं इसलिए गायन है कुर्बान जाओं, वारी जाओं किस पर? बाप पर फिर बाप मिसाल बताते हैं यह कुर्बान कैसे गया? फॉलो इस सेंपुल को करो यही फेल लक्ष्मी नारायन बनते हैं अगर इतना उचपद पाना है तो ऐसा कुर्बान जाना है साहुकार कभी कुर्बान हो न सके यहां तो स्वाहा करना पड़े साहुकार को स्मृती जरूर आएगी गायन भी है ना अन्तकाल जोस्त्री सिम्रे इतने सब पैसे क्या करेंगे? कोई लेगा ही नहीं क्योंकि सब खत्म हो जाने है मैं भी लेकर क्या करूंगा? शेरीर सहीत सब कुछ खला सोना है आप मुए मर गई दुनिया यह धन आदी कुछ भी नहीं रहेगा बाकी गरूर पुरान आदी में तो रोचक बाते डाल दी है डराने के लिए बाप कहती है यह शास्त्र आदी है भक्ती मार्क के आधा कल भक्ती मार्क चलता है जबके रावन राज्य होता है कोई से पूछो रावन कब से जलाते हो तो कहेंगे परंपरा से अरे परंपरा से तो रावन होता ही नहीं मालूम ही नहीं है तो कह देते हैं परंपरा से तुम बच्चों को अब स्मृती आई है रावन राज्य कपसे शुरू होता है रचता रचना का राज भी तुम समझाते हो अब आप कहते हैं बच्चे मामे कमियात करो तो पाप कटे एक दो को यही सावधानी देते रहो घूमने फिरने आपस में जाओ तो भी यह बाते करो सारा जुन्ड तुम्हारा इस याद की अवस्था में चक्र लगाए तो तुम्हारे शांती का प्रभाव बहुत पड़ेगा पादरी लोग भी बहुत साइलेंस में जाते हैं क्राइस्ट की याद में कोई तरफ देखते भी नहीं है तुम तो यहां बहुत याद में रह सकते हो कोई गोरग धन्दा नहीं है बहुत अच्छा वायू मंडल है बाहर में तो बहुत छीची वायू मंडल रहता है इसलिए सन्यासियों के आश्रम भी बहुत दूर दूर होते हैं तुम्हारा तो है ही बेहत का सन्यास परिस्तान के मालिक थे न अब नहीं है बाप कहते हैं मैं कल्प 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 के संगम यूगे आता हूँ यह सारा चक्रे रिपीट होता ही रहता है इस समय तुमको सब स्मृति आई है जबकि बाप ने स्मृति दिलाई है आगे कुछ भी बुद्धी में नहीं था इस स्मृति के नशे में जब रहेंगे तो किसको उस खुशी से समझा भी सकेंगे स्मृति में रहते तुम्हें घर बार समालना है अच्छा सदा स्मृति के नशे में रहने वाले मीठे मीठे रुहानी बच्चों ब्रती माद पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते बाबा नमस्ते धाना के ले मुखे साथ पहला ड्रामा के आदी मध्य अंत को अच्छी तरह समझ स्मृती में रख दूसरों को भी स्मृते दिलानी है ज्यान अंजन देकर अज्यान अंधेरे को दूर करना है दूसरा, ब्रम्हा बाप समान कुर्बान जाने में पूरा फॉलो करना है शरीर सहीज सब खलास हो जाना है इसलिए इससे पहले ही जीते जी मरना है बाकी, अंत समय में कुछ भी याद न आए वर्दान, विशेष्टा के संसकारों को नेच्रल नेचर बनाए साधारंता को समाप्त करने वाले मरजीवा भव बिस्तार है, जो नेचर होती है वो स्वतह अपना काम करती है सोचना, बनाना यह करना नहीं पड़ता है लेकिन स्वतह हो जाता है ऐसे मरजीवा जनमधारी ब्राम्हारों की नेचर ही है विशेश आत्मा के विशेशता की यह विशेशता के संसकार नेचर बन जाए और हर एक के दिल से निकले कि मेरी यह नेचर है साधारंता पास्ट की नेचर है अभी की नहीं क्योंकि नया जनम ले लिया तो नए जनम की नेचर विशेशता है साधरंता नहीं स्लोगन है रोयल वो है जो सदा ज्यान रतनों से खेलते पत्थरों से नहीं रोयल वो है जो सदा ज्यान रतनों से खेलते पत्थरों से नहीं अच्छा ओम शान्ती झाल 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 झाल